आप सभी का स्वागत है jyotish urja में। छोटे बच्चों के हाथ या पैर में काला धागा बांधने की परंपरा शुरू से चली आ रही है। नज़र से बचाने के लिए ये उपाय बहुत से लोग घरों में करते हैं। माना जाता है कि काला धागा, जिसे कई लोग नज़र बट्टू के नाम से भी जानते हैं, बुरी नज़र और नकारात्मक शक्तियों के प्रभाव से हमें बचाता है। काले धागे के कई फायदे भी हैं और साथ ही इसे केवल बच्चों के लिए ही नहीं बल्कि बड़े और बूढ़ों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। बूढ़े भी काला धागा बांधते हैं। माना जाता है कि काला धागा धारण करने से वातावरण में व्याप्त नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करने की शक्ति मिलती है। शरीर में काला धागा बांधने के कई बहुत से फायदे और भी बताए गए हैं। आज मैं आपको यहाँ पर काले धागे से कुछ ऐसे उपाय बताने वाली हूँ। अगर आप भी इसको आजमाते हैं तो आपके जीवन से कष्ट दूर हो सकते हैं, आर्थिक लाभ आपको मिल सकता है, नकारात्मकता, बुरी नज़र से आप बच सकते हैं। तो इसलिए आज जो मैं उपाय बताऊंगी वो आप अवश्य करें, इससे भी आपको लाभ मिलेंगे। काला धागा बांधने से आप शनि ग्रह के प्रकोप से बच सकते हैं। शरीर में हाथ, पैर या गले में काला धागा पहनने से शनि की बुरी नज़र का प्रभाव कम होता है। शनि ग्रह से काला रंग संबंधित है, खास तौर पर जिस पर शनि का प्रकोप है ऐसे व्यक्ति को काला धागा पहन लेना चाहिए, क्योंकि मानते हैं कि काला धागा काले रंग को अवशोषित कर लेता है, तभी वो हमें काला दिखाई देता है। वहीं काली शक्तियों से भी इंसान बच सकता है। तो इसलिए रक्षा होती है उन व्यक्तियों की जिन पर किसी भी तरह से बुरी या नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव है। अगर आप में से कोई भी व्यक्ति आर्थिक संकट से जूझ रहा है तो ऐसे में आपको मंगलवार के दिन काला धागा शरीर पर धारण कर लेना चाहिए। आप इसे दाहिने हाथ या पैर में बांधें तो बहुत अच्छा है। इस धागे को वैसे पैर में बांधना बहुत ज़्यादा अच्छा माना गया है। जब धागे का रंग हल्का हो जाए तो आप किसी भी और मंगलवार को इसे बदल दें और नया धागा धारण कर लें। इसे भी बहुत शुभ माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति को सेहत की बेहतरी चाहिए, अक्सर अगर आपकी सेहत खराब रहती है, अक्सर आपको कोई ना कोई परेशानी सेहत को लेकर बनी रहती है, तो ऐसे में आपको ये उपाय अवश्य करना चाहिए। आपको काला धागा ज़रूर धारण करना चाहिए। जिन लोगों की समस्या पेट से संबंधित है उन्हें अपने दोनों पैर के अंगूठे पर काला धागा बांधना चाहिए। साथ ही प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए और दुर्घटनाओं से बचने के लिए पैर में काला धागा बांधा जा सकता है। ये भी बहुत उत्तम उपाय है उन लोगों के लिए जिनको बार-बार बीमारियां छूती रहती हैं या जिनके एक्सीडेंट्स बार-बार होते रहते हैं। ऐसा करने से नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव कम होगा और किसी भी तरह की नज़र आपको नहीं लगेगी। दुर्घटनाओं से आप बचेंगे और बुरी नज़र से भी आप बचेंगे। कुछ लोगों की आंतरिक शक्तियाँ काफ़ी कमज़ोर होती हैं और इस कारण उन्हें नज़र या लोगों की टोक बहुत ज़्यादा लग जाती है। इसलिए ऐसे लोगों को अपने शरीर पर काला धागा ज़रूर बांधना चाहिए। साथ ही घर को नज़र से बचाने के लिए घर के मुख्य द्वार के सामने आप काला धागा, नींबू मिर्ची टांग सकते हैं। काले धागे में आप नींबू मिर्ची डालकर भी उसे टांगा जा सकता है। काले धागे को कुछ लोग अभिमंत्रित करके भी पहनते हैं। इसके लिए आपको किसी योग्य ब्राह्मण से उसे अभिमंत्रित करवा लेना चाहिए और उसके बाद उसको धारण करना चाहिए। ऐसा आप किसी भी मंगलवार या शनिवार के दिन करवा सकते हैं और उसके बाद आप उसको धारण कर सकते हैं। काले धागे को बांधने के लिए एक बात का ध्यान रखना आपको बहुत ज़रूरी है। शरीर के जिस हिस्से में काला धागा आपने बांधा है, वहाँ किसी अन्य रंग का धागा आप बिल्कुल भी ना पहने। इसका ख़ास ध्यान रखें, क्योंकि काला रंग जो है वो हर किसी ग्रह के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करता। तो इसलिए आपको इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि आप कोई भी और रंग का धागा उस जगह पर ना पहने जहां आपने काला धागा पहना हुआ हो। माना जाता है कि भगवान हनुमान यानी कि संकट मोचन हनुमान संकट हरने का कार्य करते हैं और काला धागा भी संकट हरने का ही कार्य करता है। इसलिए भगवान श्री हनुमान के दिन यानी कि मंगलवार को भी काला धागा धारण किया जा सकता है। ये बहुत शुभ माना जाता है। इससे काले धागे में भगवान हनुमान की शक्तियाँ भी समाहित हो जाती हैं और आपकी रक्षा होती है। मंगलवार के दिन दाहिने हाथ में या दाहिने पैर में काला धागा बांधना जीवन में आने वाले आर्थिक संकटों से भी बचाता है, धन संपत्ति से जुड़ी हुई परेशानियां भी दूर होती हैं। और इसके साथ साथ अगर आप हनुमान मंत्र के जाप करें और नौ गांठें बांधें, काले धागे पर हनुमान मंत्र जप करते करते आपने नौ गांठें बांधनी है। जब भी आप इस विधि विधान से इस काले धागे को बांधेंगे, आपके जीवन से समस्त कष्ट मिट सकते हैं और आपके जीवन में समस्त समस्याओं का अंत हो सकता है। ये बहुत ही उत्तम उपाय है। नौ गांठें बांधकर भगवान हनुमान का नाम लें, उन्हें याद करें और मंगलवार के दिन इसे अपने शरीर पर धारण कर लें। आप देखेंगे कि सारी समस्याएं कैसे चुटकियों में दूर होती हैं, भगवान कैसे आपके सभी दुखों को हर लेते हैं और आपके जीवन में सभी तरह की खुशियां आने लगती हैं। आज के लिए इतना ही। अगर आपको भी ऐसी कोई समस्या है तो आप भी काला धागा ज़रूर पहनें और इन समस्याओं को अपनी ज़िंदगी से निकाल कर बाहर कर दें। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।